हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर रवि कश्यप आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Ranispas tablet के बारे में। इसके यूज़ क्या हैं, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसकी Dose कैसे पेशेंट को देनी है। दोस्तों, ये सब जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। कृपा करके वीडियो अंत तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों, सबसे पहले हम इसमें पाए गए कंपोजिशन के बारे में बात करेंगे तो इसमें ओमेप्राजोल मैग्नीशियम और डाइक्लोजामाइन एच सी एल इसमें मिला हुआ है। दोस्तों, ओमेप्राजोल जो है इसमें टेन मिलीग्राम और डाइक्लोमाइन हाइड्रोक्लोराइड जो है वो भी इसमें टेन मिलीग्राम इसमें मिला हुआ है। दोस्तों, इस दवाई को मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल द्वारा इसको बनाया गया है। दोस्तों, मैनकाइंड कंपनी की जितनी भी दवाइयाँ हैं आपको आसानी से हर फार्मेसी पर अवेलेबल मिल जाती हैं। दोस्तों, अब इसके प्राइस के बारे में बात करें तो आपको ये सेवेंटी थ्री रुपीज़ की आपको ट्वेंटी टैबलेट की स्ट्रिप आपको फार्मेसी पर मिलती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि इस टैबलेट को किन कारणों में दिया जाता है। दोस्तों, यदि आपके पेट में एसिडिटी की दर्द है, आपके पेट में एसिडिटी बहुत ज़्यादा बनी हुई है, आपको खट्टे खट्टे डकार आ रहे हैं, तो आप Ranispas tablet का इस्तेमाल आप एसिडिटी के दर्द को, एसिडिटी को ख़त्म करने के लिए आप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके एब्डोमेन में कोई पेन है, कोई किसी भी प्रकार का पेन है, तो ये उस पेन को ख़त्म करता है। यदि आपके पेट में किसी प्रकार की पथरी है या फिर स्टोन जो है वो आपको है, तो ये स्टोन के दर्द को भी ख़त्म करता है। यदि आपको यूरिनरी कोई प्रॉब्लम है, यूरिनरी में आपके पाइपलाइन में आपको दर्द हो रहा है, तब भी आप Ranispas tablet का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। या फिर आपको अपेंडिक्स की समस्या है, अपेंडिक्स के कारण आपके पेट में दर्द होता है, तब भी आप Ranispas tablet का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। या फिर आपके लीवर में सूजन है, लीवर में सूजन होने के कारण आपके पेट में दर्द होता है, तब भी आप Ranispas tablet का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। या फिर किसी पेशेंट को पीरियड्स के समय जो दर्द से गुजरना पड़ता है, तो ये Ranispas tablet पीरियड्स के दर्द को भी आराम का पहुंचाता है। यदि आपको गैस के कारण खट्टे खट्टे डकार आ रहे हैं या वोमिटिंग आने की संभावना हो रही है, तब भी आप Ranispas tablet का इस्तेमाल आप कर सकते हैं।
दोस्तों, यह टैबलेट Ranispas tablet जो है वो आपके पेट के किसी भी दर्द को या फिर पेट के संबंधी किसी भी आपके गैस संबंधी किसी भी समस्याओं को ये ख़त्म करता है। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट जो हैं बहुत कम देखे गए हैं, लेकिन जो इसके साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं वो इस प्रकार: आपके पेट में हल्की सी जलन होने लगती है, या फिर आपका सिर भारा भारा लगने लगता है, या फिर आपको नोज़िया और वॉमिटिंग जैसी समस्या हो सकती है, या फिर आपके शरीर पर हल्के हल्के रैशेस या चकत्ते जैसे निशान पड़ सकते हैं। दोस्तों, ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। इसके अलावा यदि आपको कोई और भी साइड इफ़ेक्ट आपको दिखते हैं तो अपने डॉक्टर को तुरंत इसके बारे में जानकारी दें। दोस्तों, इसके Dose के बारे में बात करें तो यह खाना खाने के बाद में सुबह शाम एक एक टैबलेट आप ले सकते हैं। इस टैबलेट को आप अपने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर मत खाइए। अपनी यदि गर्भवती महिला को इस टैबलेट को देना है तो अपने डॉक्टर से इसके बारे में सलाह लें, फिर अपने पेशेंट को इस टैबलेट को दें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।